बाई सारे बायान आजोड के रामराम बाई सस्रियकाल साथियों बहुत सारे साथी पूछते हैं कि आगे का कारेकरम क्या है आंदुलन में आगे क्या कदम उठाया जाएगा तो पिछले दो-तिन दिनों से बड़े विस्तार से दोनों फोरम से उकिसान मोर्चा है राजनितिक हमारे शहीद शुक्रण सिंग जी का अंतिम सिस्कार हुआ वहां पे भी सारी लिडर्शिप मौजूद थी और कल यानि तीन तारीक को उनका भोग है अंतिमर्दास है पूरे दोनों मोर्चों ने ये फैसला करया है कि भाई हमें दिल्ली जाने के दिये ही अपने गरों से नि सब कुछी नरों दिया गोडी भी चला दी इनों ने जेरी लीग एस के गोड़े भी छोड़े और उसके उससे उनकी शादत भी होगी तो जितना सरकार जुलम कर सकती है जितना सरकार कर सकती है जितना सरकार क्रूरता परच सकती है सरकार उससे भी आगे बढ़के वो सारे काम कर रही है ऐसे उसमें दोनों फॉर्मों ने ये फैसला करया है कि हम मजबुत्ती से यहीं पर बैठ़ंगे जब तक सरकार कि ये तानाशाई और जुलम कम नहीं होगा जब तक सरकार ये बंद किये हुए रास्ते नहीं खोलेगी तब तक हम शंभू और खनौरी बॉडर पर यहीं मजबूती से बैठेंगे और जिस दिन सरकार की ये तानाशाई सरकार की एक रूरता सरकार का ये जुलम कम होगा सरकार जब जाए रस्ते खोलेगी, उसके बाद हम दिल्ली जरूर जाएंगे, और तब तक हम शांती पूर्ण तरीके से यहीं बैठेंगे, और इस आंदोलन को देश के कोणे-कोणे तक ले जाने का काम करेंगे, इस आंदोलन को यहीं पर बैठ के पूरे देश में पहुचाओंगे देश के हर नागरी की आवाज इसने बढ़ाओंगे और मजबुती से आंदोलन आगे बढ़ाओंगे तो मेरी प्रार्तना है अपने अर्याणा के साथियों से भी कि जो साथी शंबु पोँच सका है वो शंबु पर जो साथी खनोरी पोँच सका है अपने अपने गाओं के अपने अपने बलोक के वे अपने टेंट लगाओंगे मजबुतीत लगाओंगे और आगे का जो फैसला होगा दोनों फॉर्मों का, वो किस तरीके से इस सांदोलन को तीखा करेंगे, किस तरीके से आने वाले समय में इस सांदोलन को देश्वयापी करेंगे, इस सांदोलन को केज करेंगे, उसका एलान तीन तारिक को, यानि कल शहीद शुबकरण सिंग जी क बोग पे अंतिम अर्दास पे वहां से किया जाएगा और मैं ये भी प्रार्थना करना चारा हूं दोनों फॉर्मों ने फैसला किया है कि कल जो अंतिम अर्दास होगी शही शुक्तरन सिंग की वहां पे बहुत बड़ी गैदरिंग करी जाओगी बहुत बड़ी पंचायत का उ अपने अरियाना पंजाब राजस्थान यूपी के बाईयों से एक प्रार्थना कर रहा हूं जिस जिन मांगों के लिए जिस MSP कानून के लिए शुबकरण सिंग्जी ने अपनी कुर्बानी दी कल सारे साथी उनके अंतिम अर्दास में शामिल होका है उनको एक सच्ची शर दाजली देम है और सच्ची शर्दाजली तो वह होगी जब इस अन्दोलन को हम जीतने ये सारी मांग पूरी कराऊंगे बहुत-बहुत धन्यवाद वायक बुरुजी का खाल्चा स्री वायक बहुत बहुत धन्यवाद